चलो सब लोग हाय ऑल। आज जो सबसे पहले क्वेश्चन कर रहे हैं एवरेज के बाद एलिगेशन का, मुझे लगता है एलिगेशन तुम लोगों को एलिगेशन थोड़ा सा बता दूं मैं। एलिगेशन भी दो ग्रुप जैसे है, मान लो एक ग्रुप में मान लो एवरेज ए वन है, N one number of observation है, ए टू एवरेज है, N two number of observation है। ये A one average N one के बेसिस पे कैलकुलेट होता है, A two average N two के बेसिस पे कैलकुलेट होता है। तुम्हें पता है कंबाइंड एवरेज क्या होता है, N one A one N two A two by N one plus N two. ये combined average A one A two के बीच में होता है, या तो ये हो सकता है या A two less than A less than A one हो सकता है, कोई भी हो सकता है। इस चीज को एलिगेशन में इस तरह हम दिखाते हैं, ए वन यहाँ लिखते हैं A two, A one average N one के बेसिस पे कैलकुलेट हुआ, A two average N two के बेसिस पे, और कंबाइंड एवरेज यहाँ लिखते हैं, ठीक है। फिर हम ए टू और ए का डिफरेंस लिखते हैं, यहाँ पे ऐसा लिखते हैं कि डिफरेंस पॉजिटिव हो। अगर मान लो हम ये वाला केस लें तो A two minus A positive होगा क्योंकि ए टू बड़ा है ए से और ए बड़ा है ए वन से, तो A minus A one positive हो। हमेशा ध्यान रखना डिफरेंस पॉजिटिव लेना। एलिगेशन रूल बोलता है कि इन दोनों का रेशियो इन दोनों के रेशियो के बराबर, मतलब N one by N two equal to A two minus A by A minus A one. ये तुम लोग पढ़े होगे, ये है। यहाँ पे देखो कितने अननोन हैं, एक दो तीन चार पाँच। अगर इसमें चार चीज दिया रहे तो पांचवा निकल जाएगा। बहुत बार ए वन ए टू और ए दिया रहेगा तो ये तीन चीज दिया रहेगा तो एन वन एन टू का रेशियो निकलेगा, किस रेशियो में मिक्स हुआ है, और इसको हम लोग क्वेश्चन में यूज किया करते हैं। I hope सब पढ़े होंगे इसको। अब इसी पे बेस्ड क्वेश्चंस हैं, जैसे मैं एक क्वेश्चन बता रहा हूं, और क्वेश्चन है ये कि पाँच केजी साल्ट नमक का इस प्राइस पे रुपीज फाइव पर केजी और तीन केजी साल्ट का इस प्राइस पे मिक्स किया गया, तो मिक्सचर का, मिश्रण का एवरेज कॉस्ट प्राइस क्या होगा। ठीक है, मीठा नहीं नमक।
नमक। तो इसको करने के लिए देखो पाँच के जी है और क्या एवरेज प्राइस है, रुपीज फाइव पर के जी। फिर दूसरा सॉल्ट तीन के जी है और एवरेज प्राइस क्या है, रुपीज फोर पर के जी। मिक्सचर का प्राइस नहीं पता है, ए मानो। अब ये ए चार और पाँच के बीच में होगा, तो ए माइनस फोर पॉजिटिव होगा और फाइव माइनस ए भी पॉजिटिव। इन दोनों का रेशियो इसके बराबर होगा, इन दोनों के रेशियो के बराबर होगा। तो यहाँ पे लिख लो five by three equal to यहाँ क्या है ए माइनस फोर और यहाँ क्या है फाइव माइनस। यहाँ से ए कैलकुलेट कर लो, यही आंसर है और जो आएगा वो आएगा four point six two five. मिश्रण का एवरेज प्राइस क्या है four point six two five पर के जी और आंसर क्या है बी। आंसर क्या है बी। ठीक है, दूसरा वो फॉर्मूला लगा दो एवरेज, कंबाइंड एवरेज वाला, हाँ ठीक है, तो ये हम लगाते हैं और हमारा आंसर, क्योंकि यहाँ कंबाइंड एवरेज मिक्सचर का प्राइस निकालना था, ए निकालना था। ठीक है, तो इस तरह एलिगेशन का रूल हम लगा देते हैं। I hope allegation basic पता है तुम लोगों को, पढ़ाया गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन खुद से करके देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन देखो क्या है कि वाइन एंड वाटर का मिक्सचर 125 गैलन मिक्सचर है, जिसमें 20% पानी है। कितना पानी उसमें मिलाया जाए कि जो मिक्सचर नया बने उसमें 25% पानी रहे, ये क्वेश्चन है। तो 25 गैलन के एक मिश्रण में 20% पानी होता है। प्रतिशत बढ़ाने के लिए मिश्रण में कितनी पानी जोड़ना चाहिए ताकि नए मिश्रण में पानी का प्रतिशत 25% हो। इस क्वेश्चन को करने के लिए तुम्हारे पास कितना गैलन मिक्सचर है, 125, ठीक है, पानी कितना है उसमें 20%, और एक्स लीटर पानी में गैलन पानी मिलाओ इसमें, पानी में पानी कितना होगा 100%। मिक्स करने के बाद मिक्सचर में कितना पानी चाहिए 25%, यहाँ लिखो 25 और फिर सॉल्व करो। 125 गैलन में इतना 20% पानी, पानी मिलाए एक्स गैलन उसे पानी 100%, मिक्स करने के बाद नए मिक्सचर में पानी 25%, 100 और 25 का डिफरेंस 75 और 25 और 20 का डिफरेंस 5, तो इन दोनों का रेशियो इन दोनों के रेशियो के बराबर होगा, मतलब 125 बटे एक्स इक्वल टू क्या लिखोगे 75 बटे 5। इसको सॉल्व करोगे एक्स आएगा 8.33 और क्या आंसर होगा डी।
इतना गैलन पानी इसे मिला है। ठीक है, गौर करना, यहाँ पे पानी का प्रतिशत, यहाँ भी पानी का प्रतिशत, यहाँ का भी पानी, ये तीनों चीज सेम होना चाहिए। अगर हम वाइन लेके चलते तब भी आंसर हमारा सेम आता। जैसे अगर मान लो वाइन लेते हैं हम, तो वाइन कितना होगा इसमें 80, इसमें वाइन क्या होगा 0%, और मिक्सचर में वाइन कितना होगा 75। तो 80 और 75 का डिफरेंस 5, 75 और 0 का डिफरेंस 75, सेम आंसर आप वाइन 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 भी लेके चल सकते थे। लिखे 125 तो वो, वो क्वांटिटी है, उसमें इतना प्रतिशत पानी है या इतना परसेंट वाटर। ठीक है, ऐसे हम एलिगेशन रूल यूज करते हैं। पानी मिला रहे हैं तो पानी या पानी कितना 100%, वाइन कितना 0। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट है ये क्वेश्चन, ये करके देखो क्या है कि एक कंपनी के जितने भी एम्प्लॉय हैं उसका एवरेज सैलरी, औसत सैलरी छः सौ रुपये है। ऑफिसर की एवरेज सैलरी 120 ऑफिसर की 4000 और बाकी एम्प्लॉय का एवरेज सैलरी 560। तो बताओ कि टोटल वर्कर कितने हैं कंपनी में। ठीक है, इसमें औसत सैलरी दिया हुआ है। सबसे पहले बाकी कर्मचारी कितने हैं पता कर लो, वो पता चल गया तो उसमें ऑफिसर की संख्या ऐड करना, टोटल कर्मचारी पता चल जाएगा। यहाँ लिख लो ऑफिसर कितने हैं, रेस्ट ऑफ एम्प्लॉय बाकी कर्मचारी कितने हैं निकालना है। ऑफिसर तो 120 है, बाकी कर्मचारी एन मान लो, ग्यारह तो ऑप्शन नहीं है। जो भी लाइव देख रहे हैं आंसर बताएं सब लोग। टोटल कर्मचारी ये तो रेस्ट ऑफ एम्प्लॉय आया होगा और 120 ऑफिसर भी तो है, टोटल कितने हो गए?
So B is the right answer. देखो ऑफिसर कितने हैं, 120, औसत वेतन 4000, बाकी कर्मचारी का औसत वेतन कितना है 560, और सभी कर्मचारी मिलाओगे तो औसत वेतन क्या है 600, 600 और 560 का डिफरेंस 40, 4000 और 600 का डिफरेंस 3400। बस इन दोनों का रेशियो इन दोनों का रेशियो के बराबर 120 बटे एन इक्वल टू 40 बटे कितना 3400, 40 से काटो 3, तो एन आ जाएगा 10,200। ये बाकी कर्मचारी इतने हैं। क्वेश्चन पूछा है टोटल, तो दो हमारे पास 120 ऑफिसर भी है, जोड़ दो इसमें 10,320 टोटल कर्मचारी। तो क्या आंसर होगा 10,320। ठीक है, इतने टोटल कर्मचारी हैं। इस तरह एलिगेशन यूज हो गया। अगला देखो, ये 400 स्टूडेंट ने यूपीपीसीएस प्रीलिम्स एग्जाम दिया लखनऊ में। लड़के का 60% और लड़की का 80% कट ऑफ को क्लियर किया। ओवरऑल देखोगे तो 65% क्लियर किया। तो कितने गर्ल्स अपीयर हुए एग्जाम में? एलिगेशन के हेल्प से बॉयज और गर्ल्स का रेशियो आ जाएगा संख्या का, फिर उस 400 को बांट देना, कितने लड़कियां हैं पता चल जाएगा। A, A is the right answer. देखो यहाँ पे लिखो कितने लड़के कितने लड़कियां, वो रेशियो लाएंगे। अब लड़के में से कितने प्रतिशत ने कट ऑफ क्लियर किया, 60%, लड़की में से 80%, ओवरऑल 65%। 65 और 80 का डिफरेंस 15, 65 और 60 का डिफरेंस 5। तो बॉयज और गर्ल्स का रेशियो क्या आएगा, fifteen is to five. Boys और गर्ल्स का रेशियो फिफ्टीन बाई फाइव मतलब थ्री बाई वन, मतलब थ्री इज टू वन आया। लड़की 1, टोटल लड़की कितना, 1 बाई सम ऑफ दिस, 4 गुना 400, कितने आएंगे 100। कितनी लड़कियां हैं 100, 100 लड़कियों ने 400 में 100 लड़की एग्जाम दी, तो आंसर 100। ठीक है, तो क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन से लड़के और लड़कियों की संख्या का रेशियो आया थ्री इज टू वन, लड़की कितना तो 1 by sum of this 4 into total 400। अगला क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन है कि भाई कितने किलोग्राम चीनी जिसका कॉस्ट है 3.60 पर केजी, 8 केजी चीनी जिसका कॉस्ट है 4.20 पर केजी के साथ मिक्स किया जाए कि मिक्सचर को इस पे बेचने पर 10% का लाभ। अब ये प्रॉफिट लॉस में एलिगेशन यूज कर रहा है, ओनली नहीं चीनी, चीनी। अब इसको समझने के तो समझो कितने किलोग्राम चीनी, तो एक्स किलोग्राम चीनी, क्या एवरेज प्राइस कॉस्ट है 3.60, 8 केजी शुगर क्या कॉस्ट है उसका 4.20 पर केजी, उसको मिक्स किया और 4.40 पर केजी में बेचा। अब यहाँ समझना ये है, ये कॉस्ट प्राइस है, ये कॉस्ट प्राइस है, यहाँ भी कॉस्ट प्राइस चाहिए क्योंकि ये सेलिंग प्राइस है, 10% लाभ है, कॉस्ट प्राइस से कम होगा, तो लेस देन वन फ्रैक्शन सौ बटे एक सौ दस से मल्टीप्लाई करो, ठीक है, और सॉल्व करोगे तो ये 4 आएगा। 4 और 4.20 का डिफरेंस 0.20, 4 एंड 3.60 का डिफरेंस 0.40, इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का रेशियो बराबर, तो x by eight equal to point two zero by point four zero, ये कट गई, ठीक है, 2 से ये कटेगा 4, तो एक्स क्या आ गया 4 के जी, ये आंसर है, तो 4 के जी मतलब डी आंसर। तो ये वाला चीनी कितना होना चाहिए 4 के जी, ठीक है, इस तरह ध्यान रखना, कॉस्ट कॉस्ट ये भी कॉस्ट, इसको कॉस्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक बेईमान दूध वाला 10 रुपये लीटर दूध खरीदता है, उसमें 5 लीटर पानी मिला देता है। अब उस मिश्रण को अगर 10 रुपये प्रति लीटर बेचे तो उसको लाभ होता है 25%। क्यों? क्योंकि पानी मिला दिया। तो बताओ कि उसके पास कितना लीटर मिश्रण था, ठीक है। पानी के कॉस्ट को जीरो मान के चलो, क्योंकि पानी मिला है, क्योंकि इजीली अवेलेबल है।
देखो आ, कितना दूध खरीदा नहीं पता है, एक्स लीटर, और कॉस्ट क्या है उसके लिए दस रुपये प्रति लीटर। कितना पानी मिलाया पाँच लीटर, का कॉस्ट जीरो। अब मिश्रण को दस रुपये प्रति लीटर ही बेच रहा है, लेकिन इसमें लाभ कमा रहा है कितना, पच्चीस परसेंट। ये कॉस्ट है, ये कॉस्ट, ये भी कॉस्ट होना चाहिए। बदलो इसको, into hundred by hundred twenty five करो, सॉल्व होके एट आएगा। आठ और जीरो का डिफरेंस आठ, आठ और दस का डिफरेंस दो, तो एक्स बटे फाइव आठ बटे दो आया, दो चार, एक्स क्या आ गया, बीस लीटर दूध उसने खरीदा। लेकिन पूछा उसके पास कितना मिश्रण हो सकता है, मिश्रण में तो पानी भी है, तो बीस प्लस पानी कितना है पाँच, कितना मिश्रण था उसके पास पच्चीस लीटर। नहीं नहीं, दूध और पानी का ये कॉस्ट है, ये क्या है कॉस्ट प्राइस दूध का, ये कॉस्ट प्राइस पानी का, सेम ही चीज़ हुआ ना, ये भी कॉस्ट में कन्वर्ट किया ना, ठीक है। तो कितना पच्चीस लीटर मिश्रण था उसके पास, ठीक है। नेक्स्ट है अगर दूसरा क्वेश्चन ये है, एक बेईमान ग्रॉसर, मतलब मान लो जो बेचता है सारा चीज रोजमर्रा की, वो प्योर बटर बोलता है कि हम कॉस्ट प्राइस पे बेचते हैं, लेकिन क्या करता है उसमें फैट वसा मिला देता है, और इस तरह उसको कितना गेन होता है पच्चीस प्रतिशत। तो उस मिक्सचर में उस वसा का कितना प्रतिशत है, मान के चलो कि वसा फ्री में अवेलेबल है, ये क्वेश्चन है। तुम क्या करो, प्योर बटर का कॉस्ट खुद से कुछ ले लो, सौ मान लो, एक रुपये मान लो प्रति इकाई, दस रुपये प्रति इकाई, कुछ ही मान सकते हो, और तब बनाओ, और फैट वसा का कॉस्ट जीरो मान के चलो। बेईमान।
नहीं, A is the right answer. देखो कैसे, यहाँ लो प्योर बटर और यहाँ लो फैट, एडल्ट्रेटेड फैट, वसा। प्योर बटर का इकाई मान लो एक रुपये प्रति इकाई कॉस्ट है, और ये तो जीरो मिक्स किए उसको बेचता तो वो कॉस्ट प्राइस एक पे ही बेचता है, लेकिन उसको लाभ होता है पच्चीस प्रतिशत, कोई वसा मिला दिया है, तो कॉस्ट मिक्सचर क्या होगा इंटू सौ बटे एक सौ पच्चीस, क्योंकि एक से कम होगा। ये क्या आ गया चार बटे पाँच, चार बटे पाँच और जीरो का डिफरेंस चार बटे पाँच, चार, चार बटे पाँच और वन का डिफरेंस वन बाई फाइव, यही रेशियो आएगा। तो क्या आया फोर बाई फाइव। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा बीस में होगा, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन, बट इसको करने से पहले एक रिप्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट है, वो देखो। रिप्लेसमेंट क्या होता है, रिप्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट है कि जैसे मान लो एक कंटेनर है, इसमें चालीस लीटर दूध है, मिल्क, इसमें से चार लीटर मिल्क निकाला और रिप्लेस कर दिया चार लीटर पानी से। अब इसमें मिक्सचर हो गया मिल्क एंड वाटर का। फिर से चार लीटर मिक्सचर निकाला और उसकी जगह चार लीटर पानी डाल दिया। ये प्रोसेस हम कितनी बार भी कर सकते हैं, है ना। तो मान लो तीन बार किए, तीन ऑपरेशन के बाद कितना मिल्क बचा, कितना वाटर है, ये पूछता है। तो मान लो एवरी टाइम वाई लीटर निकल रहा है और ओरिजिनली एक्स लीटर था, तो फॉर्मूला होता है एक milk left equal to original quantity x one minus y by x part निकलता है to the power n. N क्या करता है, कितने ऑपरेशन हुए, कितनी बार, एन वही डिनोट करता है। वाई बाई एक्स कितना पार्ट निकल रहा है, जैसे यहाँ पे four by forty, one tenth every time निकल रहा है। वाई बाई एक्स मतलब कितना भाग निकल रहा है।
तो उसके लिए इस, उसके लिए अलग बनाना पड़ेगा। जैसे मान लो पहली बार चार लीटर निकला, दूसरी बार तीन, दो, या
को हटा के बार ये
one minus four by forty, one minus three by forty, one minus two multiply करना पड़ेगा। और जनरली तुम लोगों को सेम वाला ही हो। हाँ, दो बार तो स्क्वायर, तीन बार हुआ तो क्यूब, चार बार हुआ तो पावर फोर, ऐसे। अब क्वेश्चन है इस पे, देखो ये क्वेश्चन है कि एक पानी की टंकी में या एक टंकी में पचास लीटर पानी है और उसमें से पाँच लीटर पानी निकाल लिया गया, उसको रिप्लेस कर दिया वाइन से, और इस प्रोसेस को रिपीट किया गया फिर से। बताओ जो बचा मिश्रण उसमें वाइन एंड वाटर का क्या रेशियो। इसका ये गलत है, लगता है अगला वाला डाल दी, ये अगले वाले का लग रहा है ट्रांसलेशन। मैंने बोला, ये मैं ट्रांसलेशन बोल रहा हूँ कि एक टंकी में पचास लीटर पानी है, पाँच लीटर पानी निकाला, उसकी जगह वाइन डाला, प्रोसेस को रिपीट किया फिर, तो बताओ दो बार प्रोसेस करने के बाद वाइन एंड वाटर का क्या मिक्सचर, क्या लिखोगे? पानी बचा कितना, दो वाटर लेफ्ट, ओरिजिनली पचास था, one minus five by fifty निकल रहा है, स्क्वायर लगा दो। सी राइट आंसर है, सी राइट आंसर है। सॉल्व करो इसको, तो पचास one minus one by ten का स्क्वायर, पचास गुना नौ गुना नौ बटे दस गुना सौ आ जाएगा, ये पचास से कटेगा या दो, एट्टी वन बाई टू इतना लीटर पानी बचा है। पूछा है वाइन एंड वाटर का रेशियो, तो wine is to water, wine कितना होगा तो पचास में से पानी हटाओ जो बचा है एटी वन बाई टू, और वाटर कितना है एटी वन बाई, ये सॉल्व करोगे तो ये आएगा nineteen by two is to eighty one by two, two two cut जाएगा, nineteen is to eighty one का रेशियो। तो क्या आंसर होगा nineteen is to eighty one. Square क्यों लगाया, प्रोसेस दो बार हुआ, five by fifty Y by X, ये एक्स है, वन टेंथ निकल रहा है एवरी टाइम, ठीक है। हाँ, जितना पानी ही निकाल रहा है वाइन डाल दे रहा है।
कौन से पॉइंट का? अब ये नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, इसको देखो वैसा ही है। एक बर्तन में पूरा का पूरा रिफाइंड ऑयल रखा हुआ है, वन फोर्थ निकालता है और उसकी जगह सरसों का तेल डालता है। प्रोसेस चार बार रिपीट किया, फाइनली दस लीटर रिफाइंड ऑयल बचा है। तो बर्तन की कैपेसिटी कितनी है? सरसों का तेल, सरसों। जो भी लाइव देख रहे हैं बताएं क्या आंसर होगा। C is the right answer. देखो दस लीटर बचा है चार प्रोसेस करने के बाद, कैपेसिटी मान लो एक्स है, वन माइनस वन फोर्थ निकल रहा है टू द पावर फोर, चार ऑपरेशन है। <clears throat> यहाँ से एक्स निकाल लो, वही आंसर होगा, वही कैपेसिटी होगा। दस x into three by four to the power four, दस एक्स इंटू ऊपर में एटी वन, नीचे आएगा दो सौ छप्पन, तो क्या आ जाएगा, एक्स आएगा यहाँ पे two five six zero by eighty one, ये कैपेसिटी इतना लीटर, इसलिए इसका आंसर क्या है, C. What is the answer? C. Next question ऐसा ही है, देखो ये क्वेश्चन, अच्छा ये टेबल था, टेबल बना बन नहीं पाया क्या?
टेबल था ये, चलो कोई बात नहीं, ये क्वेश्चन ही गलत लिखा हुआ है। ये करो, <clears throat> एक बॉटल में 20 लीटर लिक्विड ए है, 4 लीटर लिक्विड ए को बाहर निकाला इससे और उस उतने ही क्वांटिटी लिक्विड बी डाल दिया, ठीक है। फिर से 4 लीटर मिक्सचर निकाला और लिक्विड बी से रिप्लेस किया, दो बार प्रोसेस हुआ। तो बताओ कि लिक्विड ए और लिक्विड बी का फाइनल मिक्सचर में क्या रेशियो। ऐसा क्वेश्चन एक जस्ट किए थे हम लोग, वाइन एंड वाटर के रेशियो वाला। जो भी लाइव देख रहे हैं वो भी आंसर बताएं। C is the right answer. देखो ओरिजिनली लिक्विड ए कितना है, 20, यहाँ लिखो लिक्विड ए लेफ्ट कितना बचा है, तो 20 इंटू वन माइनस कितना निकलता है, चार बटे ट्वेंटी स्क्वायर, दो बार हुआ, तो क्या आएगा ये 20, 1 माइनस वन बाई फाइव, फोर बाई फाइव का स्क्वायर मतलब सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव। यह है आप फाइव फोर जा फाइव फाइव जा चौंसठ बटे पाँच। तो लिक्विड ए चौंसठ बटे पाँच, लिक्विड बी क्या होगा, टोटल में से चौंसठ बटे पाँच माइनस कर लो लिक्विड ए और सॉल्व करो तो चौंसठ बटे पाँच इज टू क्या है छत्तीस बटे पाँच, पाँच पाँच कट गया और चार से सोलह, चार से नौ, तो सिक्सटीन इज टू नाइन का रेशियो, मतलब आंसर क्या है, सी है। एलिगेशन में यही सब क्वेश्चन रहेगा, रहेगा तो चलिए दो मिनट का ब्रेक लीजिए, आगे हम पढ़ा रहे हैं time and work, time and work डालना पीडीएफ।
टाइम एंड वर्क सब लोग किए होंगे, आ, तो इसको बनाएं जो सामने क्वेश्चन दिख रहा है, पॉपुलर टॉपिक है। ए किसी काम को दस दिन में करता है, बी उसी काम को बीस दिन में, और सी के हेल्प से सब मिलके पाँच दिनों में करता है। तो सी अकेला उसी काम को कितने दिनों में करेगा? सब लोग करें। A is the right answer. क्या दिया है? ए दस दिन में कर सकता है, बी बीस दिन में, ए बी सी मिलकर पाँच दिन में।
एलसीएम अप्रोच लगाते हैं, दस बीस पाँच का एलसीएम, बीस यूनिट का काम मानो। ए एक दिन में बीस बटे दस दो यूनिट करेगा, बी एक दिन में बीस बटे बीस एक यूनिट, ए बी सी एक दिन में बीस बटे पाँच चार यूनिट। तो सी एक दिन में सी की जो एफिशिएंसी क्या है, चार में से ये दोनों माइनस करो, चार में से दो और एक माइनस करो तो क्या आएगा, एक यूनिट करता है, एक दिन में एक यूनिट करता है। और पूरा काम करना है बीस, तो सी को कितना समय लगेगा, बीस बटे एक दिन मतलब बीस दिन। तो सी अकेला बीस दिन में काम पूरा कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये काम है, क्वेश्चन है, ये किसी काम को बीस दिन में कर सकता है, वो पांच दिन काम किया, फिर बी बचे हुए काम को दस अतिरिक्त दिनों में करता है, तो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में पूरा कर सकता है। सब लोग बताएं, जो लाइव देख रहे हैं वो भी आंसर बताएं। देखो इसका आंसर होगा आठ दिन। ए किसी काम को बीस दिन में कर सकता है, ठीक है, लेकिन ए ने कितना दिन काम किया, पांच ही दिन किया। बचे हुए काम को, रिमेनिंग वर्क को बी ने दस दिन में किया। तो बताओ कि ए और बी मिलकर उस काम को कितने दिनों में कर सकता है, ये क्वेश्चन है। तो ए बीस दिन में करता है, बी कितने दिनों में टोटल काम करेगा नहीं पता है। तो ए बीस दिन में करता है तो काम को मान सकते हो कि बीस यूनिट का है, इसका कोई मल्टीपल, तो पूरे काम को मानते हैं कि बीस यूनिट का है। तो ए एक दिन में कितना करेगा, वन यूनिट।
ए ने पाँच दिन काम किया तो पाँच यूनिट कर लेगा। तो रिमेनिंग काम क्या है, बीस में से पाँच हटाओ तो पंद्रह यूनिट जो बी कर रहा है पर डे। दस दिन में करता है तो बी की एफिशिएंसी क्या होगी, one point five unit per day, पंद्रह बटे दस। ए और बी मिलकर A per day one unit, B one point five, तो two point five unit per day करता है। अब बीस करना है तो कितना दिन लगेगा, बीस बटे टू पॉइंट फाइव, सॉल्व करो आठ दिन आंसर आएगा। तो दोनों मिलकर कितने दिनों में, आठ दिन। ठीक है, कोई डाउट? हमने यहाँ पर बीस का मल्टीपल लिया क्योंकि ए अकेला ही बीस दिन में कर सकता है, बाकी किसी का नहीं दिया। बीस का कोई मल्टीपल चालीस भी ले सकते थे तभी आंसर सेम आता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया है। ए किसी काम को पंद्रह दिनों में कर सकता है, बी उसी काम को बीस दिनों में। दोनों मिलके काम करना स्टार्ट किया, बी दो दिन के बाद छोड़ दिया, तो बताओ कितने दिनों में काम पूरा होगा। क्या आंसर है? करेक्ट है, नन ऑफ these he answer होगा। आ, ए कितने दिनों में काम पूरा करता है? पंद्रह दिनों में, और बी अकेला बीस दिन में। पंद्रह बीस का एलसीएम लो साठ, ये चार यूनिट पर डे, ये तीन। मान लो एक्स डेज में काम पूरा होता है, सपोज करो, तो ए तो एक्स डेज, ए तो काम छोड़ा ही नहीं, तो ए ने एक्स डेज काम किया तो ए का काम एक्स इंटू फोर, लेकिन बी तो दो दिन के बाद छोड़ दिया तो बी तो दो ही दिन काम किया, तो दो गुना तीन बी का काम इक्वल टू सिक्सटी। सॉल्व कर लो इसको, क्या आएगा, फोर एक्स इक्वल टू
सर ये ग्यारह पॉइंट पाँच।
ये आया चौवन, तो एक्स इक्वल टू करोगे सॉल्व थर्टीन पॉइंट फाइव day आएगा।
क्या आएगा? थर्टीन पॉइंट फाइव डे में काम पूरा होगा, इसलिए नन ऑफ these answer. ये सब पॉपुलर क्वेश्चन वैसे ही बन जाएगा, वैसे ही बन जाएगा उसे। फिर ये अकेला कितना दिन जोड़ दिए दो दिन, वो भी कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, ये किसी काम को पच्चीस दिन में कर सकता है, बी उसी काम को बीस दिन में, दोनों मिलकर काम शुरू किया लेकिन बी काम समाप्त होने से दो दिन पहले छोड़ दिया, तो बताओ काम कितने दिनों में पूरा होगा? बताओ क्या आंसर है। पिछले क्वेश्चन जैसा ही है, यहाँ पे बी काम समाप्त होने से दो दिन पहले छोड़ा। अभी लाइव देख रहे हैं, आंसर बताएं। टाइम एंड वर्क तो सब करता है, ये तो आसान चैप्टर है। बताओ ना, यहाँ पर तो है आंसर, कुछ नहीं आ रहा।
चलो इसका आंसर है C, twelve two by nine days. कैसे? देखो ए पच्चीस दिन में करता है, बी उसी काम को बीस दिन में, पच्चीस और बीस का एलसीएम सौ, एक दिन में ए चार बी पाँच, मान लो एक्स डेज में काम हुआ, ए तो एक्स डेज काम किया तो एक्स इंटू फोर, लेकिन बी ने एक्स माइनस टू डेज काम किया, तो काम समाप्त होने से दो दिन पहले छोड़ा, इंटू पाँच इक्वल टू टोटल काम, पाँच और चार nine x minus ten equal to सौ, तो nine x equal to hundred ten, x equal to hundred ten by nine, क्या आएगा thirteen two by nine days, नहीं सॉरी बारह, twelve two by nine days, twelve nine जा वन जीरो एट। क्या आंसर आ गया सी। आंसर क्या है इसका सी। ठीक है, B x minus two days काम करेगा क्योंकि काम एक्स डेज में पूरा हुआ, ये दो दिन पहले छोड़ा तो एक्स माइनस टू डेज, ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऐसा ही, ये यहाँ तीन लोग हैं, ए किसी काम को दस दिन में, बी उसी काम को बारह दिन में, सी उसी काम को पंद्रह दिनों में कर सकता है। सब एक साथ काम करना स्टार्ट किया, ए दो दिन के बाद छोड़ दिया, बी तीन दिन पहले छोड़ दिया, ठीक है, मतलब काम समाप्त होने से तीन दिन पहले बी ने छोड़ा, तो कितने दिनों में काम पूरा होगा? C is the right answer. देखो ए किसी काम को दस दिनों में पूरा करता है, बी उसी काम को बारह दिनों में, सी पंद्रह दिनों में। एलसीएम लोगे तो क्या आएगा?
साठ। ए एक दिन में छः, बी एक दिन में पाँच, सी एक दिन में चार। मान लो एक्स डेज में काम पूरा हुआ, ए ने तो काम छोड़ा नहीं, नहीं ए छोड़ा दो दिन के बाद, तो ए काम किया दो गुना छः, बी छोड़ा है तीन दिन पहले, तो x minus three into five और सी तो पूरा काम किया x into four equal to sixty. Solve करो यहाँ से, तो nine x minus three equal to sixty आएगा, एक्स यहाँ से सेवन आ जाएगा। तो सात दिनों में काम पूरा हुआ। कितने दिनों में काम पूरा हुआ? सात दिन में। पिछले क्वेश्चन की तरह क्यों कंटिन्यू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ए किसी काम को दस दिन में कर सकता है, बी बारह दिन में। एक साथ काम शुरू करता है लेकिन अल्टरनेट डे पे करता है काम। आज ए तो कल बी, फिर ए, बी ऐसे। तो कितने दिनों में काम पूरा होगा जब बी काम को स्टार्ट करता है? हाँ, बी स्टार्ट तो परिसमवर्ग लिखा हुआ, अल्टरनेट, एकांतर। ओके, सब लोग क्या आंसर होगा? ग्यारह दिन। देखो कैसे करेंगे। ए दस दिनों में काम पूरा करता है, बी बारह दिनों में, दस बारह का एलसीएम साठ, ए एक दिन में छः, बी एक दिन में पाँच। अब यहाँ पे एक लाइन खींचो, पहला दिन बी ने काम किया, दूसरा दिन ए, फिर बी, फिर ए, ऐसे काम होता है। बी करता है पाँच, ए करता है छः, पाँच छः ऐसे। दो दिन में ग्यारह यूनिट काम हो रहा है, तो ग्यारह ग्यारह ऐसे पचपन तक ऐसे ही काम होगा। तो ग्यारह गुना पाँच पचपन, मतलब दो दिन गुना पाँच दस दिन। दसवें दिन कौन काम करेगा? ए करेगा। दसवें दिन ए करेगा। बी ए बी ए, ये टेंथ डे है।
और यहाँ तक पचपन यूनिट काम हो जाएगा, बचा पाँच। ग्यारहवें दिन बी करेगा, बी पाँच करता है, पाँच ही करना है तो एलेवेंथ डे भी लग जाएगा, इसीलिए ग्यारह दिन आंसर, इसलिए ग्यारह दिन आंसर। तो फोर बाई फाइव होता है, टेन फोर बाई फाइव, अगर फिफ्टी नाइन वर्क होता तो ऐसे करते। अगर ए स्टार्ट करता मान लो काम, तो दसवें दिन बी करता, तो ग्यारहवें दिन तो ए करता है, बट ए तो छः करता, तो पाँच बटे छः दिन, दस पाँच बटे छः दिन होता ऐसे। ऐसा क्वेश्चन बहुत मिलेगा तुमको। यहाँ दो लोग है, तीन लोग वाला भी होता है, पहला दिन ए फिर बी फिर सी, करना ऐसे ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, ये एफिशिएंसी वाला क्वेश्चन है। मनीष एक काम को समाप्त करने के लिए अनुज से क्या लिखा है, मनीष अनुज से दो गुना समय लेता है किसी काम को करने के लिए, वन से तीन गुना लेता है, ठीक है। तीनों मिलकर काम को एक दिन में पूरा कर सकते हैं, तो बताओ मनीष अकेला कितना दिनों में करे। तो मनीष और अनुज, मनीष को जो समय लगता है वो अनुज का दो गुना, और वन से कंपेयर करोगे तो वन से तीन गुना किसी काम को पूरा करने में समय लगता है। अगर तीनों मिलकर एक दिन में काम पूरा करता है तो बताओ मनीष को कितना समय लगेगा उसी काम को करने में। तुम सभी को पता होगा कि एफिशिएंसी और समय में जो रिलेशन होता है वो व्युत्क्रम का होता है, इनवर्स का रिलेशन होता है। अगर मनीष को दोगुना समय लग रहा है, एफिशिएंसी उसका आधा हो जाएगा। ऐसे मनीष को तिगुना समय लग रहा है तो एफिशिएंसी वंश के अपेक्षा वन थर्ड।
सी।
गलत, सी नहीं है।
देखो यहाँ पे लिखो मनीष, यहाँ लिखो अनुज, यहाँ लिखो वंश। टाइम का अगर रिलेशन देखोगे तो मनीष को अनुज से दो गुना समय लगता है, ये रिलेशन है। एफिशिएंसी का रिलेशन क्या होगा बताओ, वन is to. अब इसका काम खत्म हुआ, ये हटा दो। अब मनीष और वंश में टाइम का ये रेशियो, तो एफिशिएंसी वन is to three हो जाएगा। ठीक है, तो टाइम से हम एफिशिएंसी का रिलेशन आ गया। अब तीनों मिलकर, मनीष, अनुज और वंश, तीनों मिलकर एक दिन में काम करता है। तीनों मिलकर एक दिन में कितना करेगा, one plus two plus three, छः यूनिट करेगा। तो काम कितना है, छः यूनिट का है। मनीष उसको अकेला करना चाहता है, मनीष एक दिन में कितना करता है, वन, छः करना है तो six by one day, six days. क्या आंसर होगा? तो टाइम के रिलेशन से एफिशिएंसी निकाल लिए अपना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एफिशिएंसी का ही है ये क्वेश्चन। आकाश विवेक से तिगुना एफिशिएंट है, इसीलिए किसी काम को करने में साठ दिन उसे कम लगता है विवेक की अपेक्षा। दोनों मिलकर करे काम तो कितने दिनों में पूरा करेगा, ये क्वेश्चन। विवेक के साथ ना, विवेक से। हम्म, A, A is the right answer. देखो क्या है, आकाश और विवेक है ना, एफिशिएंसी का क्या रिलेशन है? आकाश तिगुना एफिशिएंट है विवेक से, तो टाइम का क्या आएगा बताओ, दस उल्टा।
है ना। अगर आकाश को एक्स टाइम लगता है तो विवेक को क्या लगेगा, three x. X three x से कितना कम है, टू एक्स कम है, वो दे रखा है साठ दिन, two x equal to sixty दिन, तो एक्स आ गया थर्टी डेज। मतलब आकाश तीस दिन में कर सकता है और विवेक तीस गुना तीन नब्बे दिनों में। ये तीस दिन में कर सकता है, ये नब्बे दिन में, दोनों मिलकर निकाल लो। आकाश तीस दिन में, विवेक नब्बे दिन में, एलसीएम लो नब्बे ही आएगा, तीन और वन दोनों मिलकर नब्बे बटे चार दिन, ये ए आ जाएगा। क्या आंसर आएगा, ए। तो A is the right answer, इस तरह से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये थोड़ा परसेंटेज वाला है। एक आदमी बीस प्रतिशत काम आठ दिनों में कर सकता है, दूसरा आदमी वाई पच्चीस प्रतिशत काम छह दिनों में कर सकता है, तो दोनों मिलकर कितने दिनों में चालीस परसेंट काम कर सकते हैं, ये क्वेश्चन है। ठीक है, बनाए। हिंट है इसमें, आप पूरे काम को सौ प्रतिशत मान के चलना, सौ प्रतिशत। A, okay, A is the right answer. छह दिन। देखो कैसे करेंगे, और जिनका नहीं बना, एक्स बीस प्रतिशत काम आठ दिन, एक दिन में कितना काम करेगा, बीस बटे आठ प्रतिशत, है ना, मतलब चार दूनी आठ, पाँच बटे दो प्रतिशत करेगा।
वाई कितना करता है? पच्चीस प्रतिशत छः दिन में, एक दिन में पच्चीस बटे छः प्रतिशत। तो दोनों मिलकर एक्स प्लस वाई एक दिन में कितना परसेंट करता है? पाँच बटे दो प्लस पच्चीस बटे छः। सॉल्व करो इसको तो चालीस बटे छः प्रतिशत एक दिन में करता है। कितना इन लोगों को काम करना है? चालीस परसेंट। चालीस परसेंट को डिवाइड कर दो इस पर डे काम से, और क्या आंसर आएगा? छः दिन। क्या आंसर आएगा? छः दिन। करे कर क्यों नहीं सकते, लेकिन बड़ा क्वेश्चन। हाँ हाँ उससे भी कर सकते हैं, परसेंटेज में भी कर सकते हैं, एक दिन में परसेंटेज तो आ ही जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ये। अब इस क्वेश्चन को करने के लिए तुम्हें पता होगा तुम लोगों को M one D one H one by W one equal to M two D two H two by W two, या M one D one by W one equal to M two D two by W two, H नहीं पता है, आवर नहीं है तो उसी से बनेगा। एक्स व्यक्ति किसी काम को तीस दिनों में कर सकते हैं, यदि छः व्यक्ति कम हो तो काम को दस दिन, नहीं छः व्यक्ति अधिक हो तो काम को दस दिन कम में किया जा सकता है। तो बताओ ओरिजिनली कितने लोग थे, एक्स क्या है बताओ, ये क्वेश्चन है। एक्स नंबर नहीं, एक्स पुरुष। ठीक है, इसको करने के लिए यहाँ पे लिखोगे एक्स, आप तीस दिन में काम कर सकते, काम मानो वन वर्क है, सौ प्रतिशत भी ले सकते हो, लेकिन छह लोग ज्यादा थे तो बीस दिन में ही काम पूरा हो गया सेम काम। तो M one D one by W one X into तीस बटे one X plus six into twenty बटे वन, सॉल्व करो, एक्स यहाँ से बारह आएगा। तो ओरिजिनली मूल रूप से कितने लोग थे? बारह। टेंथ का क्या आंसर होगा? सी। ठीक है, ऐसा ही क्वेश्चन दूसरा है कि हमने लगाया M one D one by W one, M two D two by W, M one D one W one, M two D two W two. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इसी तरह का ये है। एक इंजीनियर एक प्रोजेक्ट लेता है पंद्रह किलोमीटर रोड बनाने का तीन सौ दिनों में, और इसके लिए पैंतालीस लोगों को एम्प्लॉय करता है। सौ दिनों के बाद पता चला कि ढाई किलोमीटर रोड ही बना है, तो एक्स्ट्रा कितना आदमी वो लगाए अप्रोक्सीमेटली कि काम समय पे पूरा हो जाए। ये क्वेश्चन है।
देखो कितने लोग काम कर रहे हैं, 45 लोग, और 100 दिनों में कितना रोड बनाया, 2.5 किलोमीटर। अब 200 दिन बचा इंजीनियर के पास, काम समय पूरा करना है, और रोड बनाना कितना है, 12.5 किलोमीटर। तो उसने 45 प्लस कुछ एक्स्ट्रा एक्स लगा दिया, 45 जो था ही एक्स्ट्रा एक्स लगा दिया। बस सॉल्व करो, M one D one by W one equal to M two D two by W two, X निकाल लो तो क्या होगा, 45 into hundred by two point five, forty five plus X into two hundred by twelve point five. इसी को सॉल्व करना है, एक्स आएगा 67.5, अप्रोक्सीमेटली 68। आंसर क्या होगा, डी। 345 क्यों नहीं, वो, वो नहीं, वो नहीं तो तुम बता रहे हो वो डिफरेंट क्वेश्चन होता है, वो नहीं। यहाँ पर एम वन डी वन ही लगाना है। 45 वर्कर 100 दिन में कितना काम किया, क्यों? तो पैंतालीस तीन सौ पंद्रह कहाँ किया? तो किया ही नहीं ना। पैंतालीस लोग तो सौ ही दिन काम किया और इतना ही काम किया। ठीक है, नेक्स्ट ये क्वेश्चन करो। फिर एम वन वाला है, पंद्रह लोग किसी काम को दो सौ दस दिन में कर सकते हैं। सौ दिन के अंत पे पंद्रह अतिरिक्त लोग आ गए, अब बताओ कितने दिनों में बचे हुए काम हो जाएंगे? वही क्वेश्चन है। देखो ऐसे समझो, पंद्रह लोग दो सौ दस दिन में काम पूरा करेंगे, तो मान लो काम है एक काम, वन वर्क ले सकते हो, ये दो सौ दस दिन में करना चाहते, एक दिन में कितना करेंगे? एक बटे दो सौ दस भाग, यही करेंगे ना। तो पंद्रह लोग, लेकिन काम किए तो सौ ही दिन, इसके बाद तो पंद्रह लोग एक्स्ट्रा आ गए, तीस लोग हो गए। कितने लोग हो गए? तीस लोग हो गए आप। ठीक है, कितने दिनों में काम करेंगे नहीं पता, एक्स मान लीजिए। ये लोग पंद्रह लोग सौ दिन में कितना काम करेंगे? सौ गुना एक बटे दो सौ दस, मतलब सौ बटे दो सौ दस काम करेंगे। तो बचा हुआ काम क्या है? वन में से इसको माइनस करो, टोटल काम तो वन वर्क है, तो एक सौ दस बटे दो सौ दस बचा हुआ है। M one D one by W one, पंद्रह गुना सौ बटे सौ बटे दो सौ दस, तीस गुना एक्स एक सौ दस बटे दो सौ दस कट जाएंगे, काटो, सौ से सौ कट जाएगा, पंद्रह से पंद्रह दूनी तीस, दो से ये पचपन, तो एक्स क्या आ जाएगा पचपन। कितने दिन लगेंगे पचपन, क्या आंसर होगा फिफ्टी फाइव। ठीक है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये। अब ये कुछ नल एवं टंकी वाले क्वेश्चन, उसमें भी सेम चीज लगता है। बोला है कि एक टैंक में दो पाइप लगे हुए हैं, पाइप ए भरने वाला है, पाइप बी खाली करने वाला है। पाइप ए दस घंटे में भर सकता है, पाइप बी भरे हुए टंकी को पंद्रह घंटे में खाली कर सकता है। अगर दोनों पाइप खुल जाए तो नहीं, अगर हाफ एम्प्टी टैंक है, ठीक है, तो भरने में दोनों पाइप खुल जाए तो कितना समय लगेगा, ये क्वेश्चन है। आधा खाली है, नहीं, एक टंकी में दो पाइप होते हैं, पाइप ए टंकी को दस घंटे में भर सकता है और पाइप बी टंकी को पंद्रह घंटे में खाली। अगर टंकी में से हाफ खाली होने के बाद ये कुछ पाइप ए और बी दोनों लगे हैं, कितना समय लगेगा उसे भरने में? आधा ही भरना है ना, आधा तो खाली है तो आधा ही भरना है ना। एलसीएम लेके ही बनो, एलसीएम लेके ही बनाओ। कौन सा? देखो ए कितने घंटे भर सकता है? दस घंटे में। बी पंद्रह घंटे में खाली कर सकता है, तो बी नेगेटिव काम कर रहा है। दस पंद्रह का एलसीएम तीस, तीस लीटर का टंकी मानो। ए एक घंटे में तीन लीटर भरेगा, बी एक घंटे में दो लीटर खाली करेगा, तो minus two. A plus B net में क्या भर रहा है? थ्री माइनस टू एक लीटर। आधा खाली है तो मतलब पंद्रह लीटर ही भरना है। कितना समय लगेगा? पंद्रह बटे वन आवर, मतलब पंद्रह आवर। क्या बताया था तुमने? अच्छा चलो, B is the right answer.
ठीक है, बी इज द राइट जो खाली करता है उसको माइनस लगाते हैं क्योंकि निगेटिव काम कर रहा है। पंद्रह भरा हुआ है, पंद्रह खाली है, तो पंद्रह बटे वन, ठीक है, इतने घंटे लग जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन है, तीन पाइप एक टंकी में लगा हुआ है, वो क्रमशः भर सकते हैं दस घंटे, बीस घंटे और पच्चीस घंटे में। एक साथ तीनों को खोल दिया गया, दो घंटे के बाद सी को बंद कर दिया गया, ए बी चल रहा था, चौथे घंटे के बाद बी को बंद कर दिया गया, तो बाकी काम को ए किया। बताओ टोटल परसेंटेज में लो तो ए कितना परसेंट काम किया, मतलब ए कितना परसेंट भरा, ये बताना है। सभी एक ही समय पे खोले जाते हैं, एक समय पे। हम्म टोटल कितना प्रतिशत ए काम किया? हम्म।
Seventy two percent correct answer, तो नन ऑफ दीज होगा। मान लो क्या दिया है, ए दस घंटे में भर सकता है, बी बीस घंटे में और सी पच्चीस घंटे में। मान लो कि काम को हम सौ प्रतिशत मान लिए, प्रतिशत में निकालना मान सकते हैं, एलसीएम में ले सकते तो सौ ही आए। ए एक घंटे में दस प्रतिशत भरेगा, बी एक घंटे में पाँच, सी एक घंटे में चार। सी कितना देर काम किया है, दो ही घंटा, दो घंटे में सी कितना भरेगा, टू इंटू फोर, आठ परसेंट भरेगा। बी कितना घंटा काम किया, चार घंटा, चार गुना पाँच, बीस परसेंट भरेगा, तो ट्वेंटी एट परसेंट। तो बी सी ट्वेंटी एट, तो ए कितना, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एट, मतलब सेवेंटी टू परसेंट। ये कितना काम करेगा, सेवेंटी टू परसेंट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, एक पाइप तीन गुना फास्ट दूसरे पाइप से किसी टंक भर सकता है टंकी को। यदि दोनों एक साथ खोल दिया जाए, दोनों एक साथ एम्प्टी टैंक को, खाली टंकी को छत्तीस मिनट भरता है, तो कितना समय लगेगा स्लो वाले पाइप को अकेला भरने में, धीमी पाइप को।
क्या आंसर आया? आंसर आएगा इसका बी, डेल्टा, दो घंटे चौबीस मिनट। देखो मान लो ये एक फास्ट पाइप है और स्लो पाइप है, अगर ये एक लीटर भरेगा तो ये तीन लीटर भरेगा, ये है। अब दोनों मिलकर मतलब बोथ छत्तीस मिनट में भरता है, ठीक है, दोनों मिलकर चार लीटर भरा एक मिनट में, तो छत्तीस गुना चार भरेगा, ये कितना होगा एक सौ बीस, एक सौ चौवालीस लीटर का मान लो टंकी है। अब इसको स्लो वाला भरना चाहता है, स्लो पाइप, वो तो एक लीटर भरता है एक मिनट में, एक सौ चौबीस भरना है, तो एक सौ चौबीस बटे वन मिनट कितना, ये क्या आ जाएगा, दो घंटा चौबीस मिनट। क्या आंसर होगा? दो घंटे चौबीस मिनट। समझ गए? ओके, आई होप ये सब चीज़ पढ़े हो तुम लोग, बस क्यों मेरा क्लास रिवीजन का है भाई। चलो ये क्वेश्चन देखो, ये भी टाइम एंड वर्क का एक टाइप है कि यदि बारह आदमी और सोलह लड़के किसी काम को पाँच दिन में कर सकते हैं और तेरह पुरुष और चौबीस लड़के उसी काम को चार दिन में, तो एक आदमी और एक लड़के के एफिशिएंसी का क्या रिलेशन?
देखो C is the right answer है। सिक्सटीन का सी, सिक्सटीन का सी कैसे कैसे करो, ट्वेल्व मेन एंड सिक्सटीन बॉयज पाँच दिन में काम करता है, और फिर दिया है थर्टीन मेन और चौबीस लड़के उसी काम को चार दिन। तो बेसिकली बारह लोग काम करें तो पाँच दिन में कितने लोग काम हो गया, साठ लोग का। तो काम हुआ साठ मेन और अस्सी लड़के का। सिक्सटी मैन डेज होता है, एक आदमी एक दिन काम वन मैन डे, एक लड़का एक दिन काम वन बॉय डे, हमने सिक्सटी मैन डे लिख दिया और अस्सी बॉय डे। यहाँ पे देखो थर्टीन फोर जा fifty two man day plus ninety six boy day, ये और ये सेम है, सेम काम। यहाँ लिखो sixty men plus eighty boys, fifty two men plus ninety six boy. ये मैन डे की जगह एम लिख लो, बॉय डे की जगह बॉय लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। मेन इधर लाओ तो आठ मेन और बॉय उधर ले आओ सिक्सटीन बॉय। यहाँ से मैन और बॉय का क्या रेशियो आएगा, टू बाई वन। ये एफिशिएंसी का रेशियो आता है। एक आदमी और एक लड़के का रेशियो क्या है, two is to one. C is the right answer. ठीक है, वो भी कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखो ये क्वेश्चन, तीन आदमी किसी काम को छह दिनों में कर सकता है, पांच महिलाएं उसी काम को अठारह दिनों में कर सकता है, तो उसी काम को चार पुरुष और दस महिला मिलकर कितने दिनों में करेंगे। सबसे पहला काम है मैन और वुमेन का एफिशिएंसी का रिलेशन निकालो, तभी बना पाओ।
ओके, तो इसका आंसर है ए। जिनका नहीं आया देखो, तीन पुरुष छह दिन में काम को कर सकते हैं, उसी काम को पांच महिलाएं अठारह दिन में। तीन गुना छः मतलब अठारह मैन डे का काम है, पाँच गुना अठारह नब्बे वीमेन डे का काम, दोनों काम तो सेम है। तो क्या आएगा, अठारह men equal to ninety women, man by women क्या आएगा फाइव बाई वन। ये एफिशिएंसी का रेशियो। अगर मैन पर डे पाँच यूनिट करता है तो वीमेन वन यूनिट। अब काम कितना है, थ्री मेन अठारह मैन डे का काम है, एक आदमी पाँच यूनिट करता है तो अठारह गुना पाँच नब्बे यूनिट का काम। अब उसको कौन कर रहा है, four men plus ten women, चार आदमी मतलब चार गुना पाँच बीस, दस महिलाएं दस, टेन इंटू वन, तीस यूनिट पर डे कर रहा है, नब्बे करना है, कितना दिन लगेगा, नब्बे बटे तीस, तीन दिन। तो क्या आंसर होगा, थ्री डेज। पांच महिलाएं, हाँ हाँ अच्छा, हाँ वैसे भी कर सकते हैं। एफिशिएंसी का रिलेशन, कितना काम ये पर डे क्या कर रहे हैं निकाल लिया, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखो, छह महिलाएं और छह पुरुष किसी काम को छह दिनों में कर सकते हैं, कितने दिनों में पंद्रह पुरुष उसी काम को कर सकते हैं यदि नौ महिलाएं दस दिन में काम को पूरा कर सकती हैं। एकल नहीं उसी काम।
हम्म, ओके, तो क्या आंसर नन ऑफ these है। ओके देखो, okay, six women and six men छह दिनों में किसी काम को पूरा करते हैं, तो कितने दिनों में पंद्रह आदमी उसी काम को पूरा करे यदि नौ महिलाएँ उसी काम को दस दिन में कर सकते। तो यहाँ से तो नाइन्टी वुमेन का काम आ गया, नाइन्टी वुमेन थे, यहाँ से छः गुना छः छत्तीस वुमेन प्लस छत्तीस मेन का काम, ये दोनों बराबर, तो छत्तीस वुमेन इक्वल टू नाइन्टी वुमेन, यहाँ से छत्तीस मेन इक्वल टू माइनस करो तो चौवन वुमेन, अठारह अठारह दूनी छत्तीस और तीन, यहाँ से आया man by women equal to three by two, ठीक है, थ्री बाई टू आया। अब क्या क्वेश्चन पूछा है कि पंद्रह पुरुष उसी काम के, काम कितना है, नब्बे वुमेन पर डे वुमेन दो यूनिट करती है तो एक सौ अस्सी यूनिट काम है, नब्बे गुना दो। पंद्रह मैन काम कर रहा है, एक आदमी तीन यूनिट करता है तो पैंतालीस मिनट काम करेगा पर डे, एक सौ अस्सी करना है तो एक सौ अस्सी बटे पैंतालीस, चार दिन आंसर होगा, नन ऑफ these, चार दिन।
इन दोनों को इक्वेट कर दिए, सेम काम। मैन वुमेन का एफिशिएंसी का three by two, man per day three unit, women per day two unit. काम टोटल नाइन्टी इंटू टू, एक सौ अस्सी यूनिट का। पंद्रह पुरुष काम कर रहे हैं तो पंद्रह गुना तीन forty five unit per day, एक सौ अस्सी करना है, एक सौ अस्सी बटे पैंतालीस, चार दिन, चार दिन में काम पूरा हो गया। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही, फिर हम कल कंटिन्यू करेंगे। कहाँ गलती की?